Hello students, class tenth mathematics में हमारा जो chapter चल रहा है वो है त्रिकोणमिति का परिचय, इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री, जिसकी Exercise 8.4 हम स्टार्ट कर चुके हैं। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का second part, cos A over one plus sine A plus one plus sine A over cos A equal to two sec A। मतलब इस पूरे को इसके इक्वल प्रूव करना है। तो इसको हम बोलते हैं एल एच एस, इसको बोलते हैं हम आर एच एस। तो हम इस एल एच एस को इस आर एच एस के बराबर लाएंगे। ठीक हो गया। अच्छा, तो यहां पर जरा सॉल्व करना हम स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता चुका हूं कि आपके पास इन क्वेश्चंस को करने के लिए ये ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज लर्न होनी चाहिए। ये ये सब चीज़ें पहले भी बता चुका हूं मैं आपको, ये सारी चीज़ें आपको लर्न होनी चाहिए। जब आपके पास ये लर्न होगी तभी क्वेश्चंस आप कर पाओगे। और लर्न नहीं है तो एक लिस्ट बना लो, जैसे मैंने यहाँ बनाकर दिखा दी आपको, वैसे एक लिस्ट बना लो ताकि क्वेश्चन करते हुए आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। अब क्वेश्चन को करें कैसे? पहले तो आप ये चेक कर लो उसमें कोई आइडेंटिटी लग रही है, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी लग रही है, त्रिकोणमिति सर्वसमिका लग रही है कि नहीं लग रही है, और फिर ही हम उसको आगे सॉल्व करेंगे। तो एल एच एस मैं एक बार उतार लेता हूं, फिर हम आगे बात करते हैं इस पर। Cos A plus one over sine A plus one plus sine A over cos A, ये मैंने क्वेश्चन को उतार दिया, एल एच एस को उतार दिया, इसको सॉल्व करूंगा। आप देखो कि जितनी भी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज हैं सब में स्क्वायर है, है ना, स्क्वायर है, ये देखो स्क्वायर स्क्वायर, मतलब स्क्वायर है तो तब जाके इनमें से कोई फॉर्मूला लग सकता है, है ना, तब हम कोशिश कर सकते हैं। लेकिन स्क्वायर ही नहीं है तो इनमें से कोई फॉर्मूला नहीं लगता। जब यहां से कोई फॉर्मूला नहीं लगता है तो फिर हम इस पे जाते हैं, इस पे मतलब टेन ए है अगर क्वेश्चन में तो उसको बदल दो, कॉट ए है उसको बदल दो, कॉसेक ए है उसको बदल दो, सेक ए उसको बदल दो। पर टेन, कॉसेक, कॉट और सेक इन चारों में से यहां पर कोई भी नहीं है, इसका मतलब आपको यहां पर अभी कोई फॉर्मूला नहीं रखना है। मतलब सॉल्व कैसे करना है फिर आपको नॉर्मली एलसीएम लेके जैसे सॉल्व करना आता है वैसे आप करो, तो करें। अच्छा, यहां पर एलसीएम में इस तरीके से समझा देता हूं आपको। देखो कॉस ए और वन प्लस साइन ए, अगर इन, दो, इन दोनों का एलसीएम निकालें तो आपके पास आएगा one plus sine A multiply cos A. एक तरीका और है एलसीएम लेने का, आप क्या करो इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, कर दिया, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करो, कॉस ए को कॉस ए से मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए, फिर ये प्लस लगाओ, ये वन प्लस साइन ए को वन प्लस साइन ए से मल्टीप्लाई करो, दोनों एक जैसे हैं तो मैं लिखूंगा वन प्लस साइन ए का ये क्या लिखूंगा मैं होल स्क्वायर। यहां तक समझ में आ गया होगा आपको। अब इसके बाद मैंने क्या करना है, इसके बाद यहां पर कोई फॉर्मूला लगेगा, नीचे तो कोई फॉर्मूला नहीं लगेगा, आप चेक कर लेंगे लिस्ट से, ऊपर लग सकता है।
ऊपर यहाँ पर भी लग सकता है, यहाँ पर भी, पर दोनों में दोनों में लगाने की जरूरत अभी नहीं है। पहले हम इस पे लगा के देखते हैं, वन प्लस साइन ए। तो आपने ये पढ़ा है कि ए प्लस बी के जो होल स्क्वायर है ना, इसका फॉर्मूला होता है A square plus B square plus two A B, ये होता है फॉर्मूला। तो अगर आपसे पूछा जाए कि वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर क्या होता है, तो आप कहोगे बिल्कुल वन की जगह ए की जगह वन है, बी की जगह साइन ए है, तो यहाँ पर भी ए की जगह वन होना चाहिए, बी की जगह साइन होना चाहिए, टू तो टू ही होगा, ए की जगह वन होना चाहिए, बी की जगह साइन ए होना चाहिए। ठीक हो गया। वन स्क्वायर कितना होता है? वन होता है। Sine square A as it is copy कर दिया, प्लस टू को वन से मल्टीप्लाई किया तो आया टू, उस टू को साइन ए से मल्टीप्लाई किया तो आया टू साइन ए। मतलब कि वन प्लस साइन ए के होल स्क्वायर की जगह मैं इस पूरे को लिखूंगा यहां पर। तो आगे सॉल्व करता हूं। इसके बाद इक्वल टू, आप चाहते तो इस पे ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी लगा सकते थे और इसको छोड़ सकते थे, इस पे कुछ करनी करना पड़ता, ये भी तरीका था, पर मैंने कहा था ना दोनों में से किसी एक पे अप्लाई कर रहा हूं मैं। इसको छोड़ दिया प्लस इसको, इसकी जगह आया one plus sine square A plus two sine A over नीचे तो इसको एज it is मैंने कॉपी कर दिया, one plus sine A multiply cos A. मेरे ख्याल से यहां तक आपको समझ में आ गया होगा बच्चों। आपको फिर बता देता हूं, किसी स्टेप में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेक्शन पर जरूर जरूर बताएं ताकि मैं उसको क्लियर कर सकूं। अच्छा, अब यहां पर कोई आइडेंटिटी लगेगी, जरा इसको देखो, ये क्या लिखा है, ये sine square A plus cos square A है, है ना। इसको ढूंढे जरा, इसका मतलब क्या है। Sine square A plus cos square A किसके बराबर होता है, वन के। इसका मतलब जहां कहीं भी ये दोनों प्लस के प्लस, इनके बीच में अगर प्लस का साइन हो तो आप वन लिखो इनकी जगह। मतलब मैं अगले स्टेप में इन दोनों को नहीं लिखूंगा और इनकी जगह मैं लिखूंगा वन। तो इनकी जगह मैं लिख लेता हूं वन, और पहले से एक और वन है, प्लस ये है टू साइन ए, और नीचे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, उसको वैसे ही कॉपी कर दो, कर दिया। अब यहाँ पर वन प्लस वन को तो जोड़ना ज़रूरी है, तो कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। One plus one two, plus two sine A को एज it is लिख दिया मैंने, और नीचे, नीचे भी ऐसे ही कॉपी कर दो, one plus sine A multiply cos, नीचे तो मल्टीप्लाई करने की जरूरत ही नहीं है आपको। ऊपर, ऊपर आप क्या किया जा सकता है, कोई आइडेंटिटी नहीं लगेगी, कोई फॉर्मूला नहीं लगेगा, लेकिन आपको पता है कॉमन निकल सकता है टू यहाँ से। ये देखो यहाँ टू है प्लस ये टू साइन ए है, मैं टू कॉमन निकाल लूँ तो इसकी जगह बचेगा वन, ये बचा प्लस ये टू जा चुका है तो क्या बचा, sine A over one plus Sine A multiply cos A, यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको। इसके बाद अब देखो ऊपर भी वन प्लस साइन ए है, कैंसिल हो गया, नीचे ही वन प्लस साइन ए है, तो one plus sine A one plus sine A cancel हो गया, तो क्या बचा, तो हमारे पास बचा टू मल्टीप्लाई, ये कैंसिल हुआ तो मतलब वन बचा, और यहाँ पर भी वन बचा तो वन मल्टीप्लाई कॉस ए क्या होता है, कॉस ए। अब तुम सोचोगे कि भाई काट दिया तो वन लिखने की ज़रूरत क्या थी, क्योंकि हमें फाइनली आंसर क्या लाना है, आप ज़रा ये चेक कर लो। हमें लाना है two sec A, two sec A है ना, और यहाँ पर आप ये देखो कि वन ओवर कॉस ए किसके बराबर होता है, sec A. One over cos A sec A के बराबर होता है, वन ओवर कॉस ए किसके बराबर होता है, सेक ए। तो मैं ये जो मेरे पास वन ओवर कॉस ए है इसकी जगह मैं लिख लूंगा टू सेक ए, जो कि किसके बराबर आ गया हमारे, हमारा आर एच एस आ चुका है। और इस तरीके से इस वीडियो में मैंने एल एच एस को आर एच एस के बराबर आपको दिखा दिया है। तो बच्चों ये सेकंड क्वेश्चन भी मैंने यहाँ पर आपको समझा दिया है। फिर मैं आपको बोलूँगा कि कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं अगर किसी स्टेप में कोई प्रॉब्लम है या क्वेश्चन ही आपको समझ में नहीं आया। वीडियो लाइक करें, अच्छी लगेगी, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक करना ना भूलें, और वीडियो को शेयर करें अगर आपको पसंद आई तो। Thank you so much.